एक बार आपका फिर से हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत जाते हैं आज के इस वीडियों हम बात करने वाले जिया की 17R प्लस जिया की 15R दोनों साथ भी को हम एक ही DMX पर चलाने वाले तो आज के इस वीडियों इसका पूरा को पूरो टुटोरिल आपको बताएंगे कि इन दोनों के अंदर क्या एड्रेसिंग करनी है कैसे इनका connection करना है उसके अलावा इसके अंदर पूरी DMX 512 का अंदर कैसे programming का एडिकरनी है उस कि DMX पर दो अलग अलग मोडल की सार्वी को सलाना इजी नहीं रहता है लेकिन आप इस ट्रिक से इन दोनों सार्वी को आसानी से चला सकते हैं तो चले फ्रेंग्स फटा फट से हमारे वीडियो स्टार्ट कर लेता है अब हमें चार्व सार्पी है रड़ी है नहीं पर फस्ट की बार करें विप्टे नहां रहा है और लास्ट के नहीं अब देखना यह है कि इसको कर सकते हैं तो किस ताइप से को करना है और अब इसकी एड्रेसिंग कभी बता देते हैं तो यहां पर सबसे है इसको हम कमांड देंगे करेंगे हम सबसे लांट वाली को और उसके अंदर एड्रेसिंग हम डालेंगे जो रहेगा 017 और उसके बाद इन दोलों 20 वाली को हम लेंगे तो इस वैंक से इनको कॉप्लर करेंगे तो उसके बाद कनेक्शन की बाद करें तो यहां से देख सकते हैं आप जो हमारी DMX की कैबल यहां आप लज़र आ रही है यह सिधा फर्स्ट में जाई है फर्स्ट से सिधा डायरेक्टर सबसे लाश्ट में जाएगी लाश्ट के बास थर्ड में और फर्ट बास सेगेंड में यह इस तरह से DMX का जो इंपूट इसके सबसे पहले DMX को अन कर लेते हैं जैसे इसके हैड वो नीचे होगे सबसे पहले हम इसको उपर चेक कर लेते हैं जैसे मैं यहां फर्स्ट सेलेक्ट करता हूं हमारी फर्ट सार्पी में मुमेंट आ जाता है Holder is our second इसके बाद हमनेbra upwards धी 304 जो 15 न tem start है तो यह दोनों के उदने देख सकते हो मोमेंट ओगया उसके बाद हमारी जो 20 की दोनों laughed और थर्ड है इन दोनों को हमने लिया था दो और तीन पर है तो यहां पर इसके अंदर मूमेंट आजाता है एक अगया तो यह दिखत आ जाती है कि दोनों के जो अलग अलग है यानि इसके अंदर फ्रेंट सम् 1st और सेकेंड हैं इसको हम टेल पैन एक नमर से करा सकते हैं और दो नमर से यूज दे सकते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं तो यह एक दिकत है यानि कि हमारे पाई स्टोटल स्यार सरपी है स्यारों को प्रोग्राम बनाने के लिए एक कुछ सट करना होगा तब बिदाकर इसकी को मुझा सब से पहले program mode फोट करके रखते हैं यहाँ पर आप आप देख सकते हैं इंडिकेटर करना सुरू हो गया, तो हम सब से पहले जैसे यह एक जगा पर set कर लेंगे जैसे यह होगी और यहां पर हम इन दोनों को Lamp रेंगे टीकिए यह लेंप होगे अब इन दोनों को हम बन कर देंगे और 20 के दोनों को select करेंगे उसके बाद इनको हम moment करेंगे एक circle पर लाएंगे जैसे यह इसका ultra rotation में लाती है तो इसको एक जगा पर हम लेंगे लेंगे जैसे यह चारो है उसके बाद इस दोनों के अंदर हम lamp को on कर लेंगे कि यहां पर चारों के अंदर लेंप आ चुका है अब हमारी एक सेस हो गया है तो हम यहां से मीडी एड यहां पर एक फर्स साहर की यह वो reset हो गई है और एक यह बार बार problem करी रही है सबसे पहले हम DMX को on कर लेते हैं अब एक बार इसकी एड्रेसिंग में complete करा देता हूं आपको जैसे सबसे पहले मैंने फर्स साहर की को पांस नुमर पर लिया है जैसे आप देख सकते हो और सबसे लाश्ट नी फॉर्स साहर पर उसको मैंने चार पर लिया है और जो बीस में उसको मैं second और third लिया है जो आप इसके moment को देख सकते हो तो अब सबसे पहले हम इनकी programming add करने के लिए program बटन को प्रेस करके रखे हैं और इसके अंदर जो पुरानी program थी वो सारी की सारी delete कर दी एक दम clear है अब सबसे पहले हम एक circle choose करेंगे कोई भी जैसे मैं fourth और fifth को select करता अब यहां से इसको एक moment लेंगे यहां से और इनको lamp को on कर लेंगे दोनों के अंदर lamp आ गया तो यह on हो गया अब second और third को लेंगे और इसको भी एक circle में लेंगे यह हो गया और इन दोनों के lamp को भी on कर लेंगे तो अब हमारा एक say से वो complete है तो इसको media add और इसको one पर add कर लेंगे पूरी led blinking को यानि एक हमारे प्रोग्राम से हो गया उसके बाद हम इसको वापस से दूसरे number add करेंगे तो यहां पर मैं इन दोनों को लंप को और रखता हूं और इसको हम वापस से सेट करेंगे इसको इस टाइप से फॉर्थ और फिप्त यानि फर्स्ट और फॉर्फ सार्पी को स्लेक्ट करेंगे और इसके head को हम उपर करेंगे सबसे पहले इनको सेंटर में लाएंगे और यहां से हम इसको उपर करेंगे चारों का मेल एक होना चाहिए क्योंकि हमारी दो 17 नार है दो 15 नार है उसके साब से यह हमारा हो गया दूसरा से इसको हम मीडी एड और दो पर सेव कर लेंगे फिर यहां से हम थर्ड जो सूजे वो करेंगे वो इसके head को निच्छे ले आएंगे और इसके rotating को भी थोड़ा आगे ले जाएंगे यहां तक और फिर हम हमारी जो 17 नार है उसको स्लेक्ट करेंगे और इसके मुमेंट को भी नीच्छे ले आएंगे यह होगे स्यारो का पोजीशन और इसको हम मीडी एड और थर्ड पोजीशन पर इसको सेव कर लेंगे हम ब्लग करेंगे एक हमारी यह प्रोग्राम इसके अंदर खीशन अब यहां से हम इसको तो येक बाब इसको प्रेस करके रखेंगे हैं मैं और यहां से बाहर आजएंगे अब हैं प्रदूत करेंगे ऑफ सेख्कर से अब जितने आशानी से यह उटमेटिकली तीच अब देख सकता हो एक हमारे इंड हो चुका इसके अंदर अब कर सकते हो नहीं है अब हम एक सेड़् है तो प्लेस करके रखेंगे और फर्स्ट के अंडर हम क्या कि है यह एक देख लेते हैं फर्स्ट शेकंड थर्ड सीन और यह तीन अभी एड किये यह इसके आगे के सारे के सारे खळ लिए अब हम आगे के सीन के लिए यहां से इसको स्लेक्ट करेंगे दोनों को आगे लाएंगे यहां तक और इसको head को पूरा निच्छे कर लेंगे, यहां से हम third को select करेंगे, और उसको head को आगे की तरफ लाएंगे, और इसके head को यहां से उपर उठाएंगे, यहां से आप देख सकते हो, मैंने पिच्छता तक head इसका उपर उठाया, और इसके बाद हम इसके next यहनी और second को हम यहां से इसको rotate करेंगे, और इसको भी एक circle में लाएंगे, यहां से उसके बाद इन दोनों के लेंप को on कर लेंगे, और उसके बाद हम पांच नमबर, यहनी first star को यहां से इसके head को उपर कर लेंगे, यहां से सबकर 70 तक रखा है, इसका पिच्छे तक रख लेते हैं, यह हो गया, और इस दोनों के भी लेंप को on कर लेंगे, अब हम इसको add कर लेंगे, midi add fourth पर, उसके बाद हम इसका सबसे पहले fifth का, इसका head हम निच्छे कर लेंगे, यह हो गया निच्छे, और fourth का head हम उपर कर लेंगे बहुर, यहां से बस, इसके बाद हम second को select करेंगे, third को, और इसके head को down कर लेंगे, यह हो गया, और इसके बाद second को select करेंगे, इसके head को उपर कर लेंगे, यह हो गया, उपर, अब इसको हम, midi add और five पर add कर लेंगे, अब हमारा four five, यह हो गया, अब हम इसको add करेंगे, scene, chase three पर, तो chase three लेंगे, उसके बाद हम four को select करेंगे, midi add, five को select करेंगे, और midi add, यह हमारा इसके अंदर और add हो गया, तो यहां से सिदम पूरा बाहर आ जाएंगे, और यह हो गया हमारा blackout, यहां से dmx one, उसके बाद आप उसके on करेंगे, on करने के बाद, अब हम इसके अंदर auto चलाएंगे एक बाद, जैसे chase three auto, और इसके speed को उपर करेंगे, तो यह एक circle हो गया हमारा, तो हमने total दो circle बना लिया है, एक और इसके अंदर programming एड़ कर लेते हैं, तो इसके लिए dmx spawn कर दिया है, program button को trace करके रखा, और इसके बाद हम एक multiple circle select करेंगे, जिसमें दो-दो SARP एड़ करेंगे, तो सबसे पहले मैं first number SARP को लेता हूं, और इसको एक moment पर लाकर छोड़ेता हूं, उसके बाद हमारी third number SARP, जो रहेगी, sorry second number SARP, जो यह वल रहेगी, इसको एक moment पर लाकर छोड़ेता है, जैसे यह दोनों एक दूसरे के आमने सामने हो, यह इस type से, और लेंप भी बन दी है, और इसको और नहीं किया है, तो आब इसको third SARP select करेंगे, उसके बाद इसके भी एक moment को ले लेंगे, जो उन दोनों का आप सी moment रहेगा, और उसके बाद हम fourth number जो सबसे last उसको select करेंगे, और उसको हम इस type से select कर लेंगे, अब सभी के अंदर लेंप है, वो on कर लेंगे, जैसे दो का लेंप on हो गया, उसके बाद हमारी second और third का यह लेंप है, वो on हो गया, यह इस तरह से, इसको हम प्रोग्राम को add कर लेंगे, मीडी add एक पर add कर लिया, उसके बाद हम इनको वापस से second option पर ले जाएंगे, जैसे first को लिया मैंने, और इसको इस type से ले ले और इसको head को उपर कर लिया, सबी का head हम एक same situation पर ले कर जाएंगे, जैसे मैंने बहुत अप्रता रखा इसका head, उसके बाद इसको बंद किया, और second को select किया, इसके head को आप उपर ले जाएंगे, इस situation में और यहां से head को उपर ले जाएंगे, बहुतर हो गया, उसके बाद हम हमारी third saafu को select करेंगे, इसके head को गुमाएंगे rotate उपर हो गया, और इस पर रोटेट कराएंगे, same angle तक, उसके बाद हमारी fourth, इसके head को भी उपर और इसको भी गुमाएंगे, same position पर, यह हमारा हो गया, midi add और two पर, यहनि first हमारा यह रहेगा, second हमारा यह वाला रहेगा, इसको अबएड करेंगे, तो says one select करेंगे, उसके बाद first, midi add, second, midi add, यह दो नाइड हो गया, और इसको अब close कर लेंगे, सबसे पहले program button को प्रेस करके रखाएं, और blackout बरागे बार, यहां से says one search गया, photo, यहां से speed बढ़ेंगे, तो यह हमारे एक सर्टल हो गया, smooth सलाने के लिए इसके fed time को थोड़ा अपर करेंगे, जिससे हमारी सारपी स्मूथ सलेगी, यह आप देख सके हो, अब smoothly इसका program running गोरा है, यहां से आप देख सकते हो, अभी सारपी से लगबग मैं काफी दूर बैठा हूँ, और यहां खुले में सारपी अभी चल रही है, देख सकते हो, यह थी हमारी सारपी की प्रोग्रामिंग, मैंने टोटल तेन या चार प्रोग्रामिंग एड की थी इसमें, हलान की शुरुआत में एक प्रोब्लम जरूर रही, जो हमारी फर्ट सारपी थी वार बार रिसेट हो जाती थी, फिर इसके DMX एड्रेशिंग को थोड़ा सेंज गया, जो 001 था, उसको मैंने 0 पैसर पर रखा यानि 5 नवर पर रखा, उसके बाद यह प्रोब्लम नहीं आई, और फाइनली हमने इस चारो का एक साथ में प्रोग्रामिंग बना ली है, जो काफी अच्छे से रन कर रही है, तो आप भी इस तरह से एक DMX पर अलग-अलग मोडल की सारपी भी सला सकते हो, हलान की अगर आप बड़े मिक्सर यूज करते हो, तो उसमें इन चारो को एक साथ में सलाना पॉसिबल होता नहीं है, लेकिन आप DMX के उपर ये चारो को सला सकते हो, तो आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हमार अगले किसी नेक्स वीडियो में.